साथियों, जल जीवन मिशन का एक और पहलू है जिसकी चर्चा कम ही होती है। हमारे यहाँ आर्सेनिक और दूसरे प्रदूषणों से पानी जो कुछ प्रकार के एलिमेंट युक्त होता है, केमिकल युक्त होता है, ये बहुत बड़ी समस्या है। दूषित पानी के कारण बहुत तरह की बीमारियां लोगों का जीवन तबाह कर देती है। उसमें भी हड्डियों की बीमारी जीना मुश्किल कर देती है। इन बीमारियों को अगर हम रोक पाएं तो अनेक जीवन बचा पाएंगे। इसके लिए पानी की टेस्टिंग भी उतनी ही जरूरी है, लेकिन अगर वर्षा का पानी बहुत बड़ी मात्रा में बचाएंगे तो बाकी जो ताकत है वो कम हो जाएगी। आजादी के बाद पहली बार पानी की टेस्टिंग को लेकर किसी सरकार द्वारा इतनी गंभीरता से काम किया जा रहा है। और मुझे इस बात की भी खुशी है कि पानी की टेस्टिंग के इस अभियान में हमारे गांव में रहने वाली बहनों बेटियों को जोड़ा जा रहा है। कोरोना काल के दौरान ही साढ़े चार लाख से ज्यादा महिलाओं को वाटर टेस्टिंग की ट्रेनिंग दी जा चुकी है। हर गांव में कम से कम पांच महिलाओं को पानी टेस्ट करने के लिए ट्रेन किया गया जा रहा है। वाटर गवर्नेंस में हमारी बहनों बेटियों की भूमिका को जितना अधिक प्रोत्साहित किया जाएगा उतना ही बेहतर नतीजे मिलना तय है। मुझे विश्वास है कि जनभागीदारी से, जन सामर्थ्य से हम देश के जल को बचाएंगे और देश के कल को बचा हम फिर से एक बार उज्जवल बनाएंगे। मेरा एक बार फिर देश के सभी नौजवानों को, सभी माताओं बहनों को, सभी बच्चों को, लोकल बॉडीज को, सामाजिक संस्थाओं को, सरकार के विभागों, सभी राज्य सरकारों से आग्रह है कि JalShaktiAbhiyan को सफल बनाने के लिए हम सब एक संकल्प लेकर के आगे बढ़े। आने वाले सौ दिन, आने वाले सौ दिन पानी की तैयारी, जैसे घर में बड़े मेहमान आने वाले हो, जैसे गांव में बारात होने वाली हो, तो गांव कैसी तैयारी करता है? महीने भर पहले से तैयारियां शुरू हो जाती है, बारात आने वाली, बारात आने वाली। ये बारिश आने के लिए पूरे गांव में ऐसी तैयारी होनी चाहिए, भाई बारिश आने वाली है, बारिश आने वाली है, चलो भाई पानी बचाना है, पानी बचाना है। ये एक प्रकार का उमंग, उत्साह ये शुरू हो जाना चाहिए। आप देखिए, एक बूंद बाहर नहीं जाएगा। और दूसरा, जब पानी आता है तो फिर दुरुपयोग करने की आदत भी बन जाती है। मेरा आपसे आग्रह है, पानी बचाना जितना जरूरी है उतना ही पानी विवेक बुद्धि से उपयोग करना भी जरूरी है। इसको हमें कभी नहीं भूलना चाहिए।